रविवार का वर्थ करने वह कथा सुनने से मनुष्य की सभी मनों कामनाई पूरी होती हैं मान सम्मान, धानियश और उत्तम स्वास्थ मिलता है तो चले शिरू करते हैं रविवार वर्थ की कथा प्राचिन काल में एक बुरिया रहती थी वह नेमित रूप से रविवार का वर्थ करती रविवार के दिन सूर्यदों से पहले उटकर बुरिया सनानादे से निवर्थ होकर आंगन को गुखबर से लीब कर स्वच करती उसके बाद सूर्य भगवान की पूजा करते हुए रविवार वर्थ कथा सुनकर सूर्य भगवान का भोग लगा कर दिन में एक समय भोजन करती सूर्य भगवान की अनुकमपा से बुरिया को किसी परकार की चिंता और कस्ट नहीं था धीरे धीरे उसका घर धन धान्य से भर रहा था उस बुरिया को सुखी होते देख उसकी परोसन उससे जलने लगी बुरिया ने कोई गाएं नहीं पाल रखी थी इसलिए वह अपनी परोसन की आंगन में बंदी गाएं का गोबर लाती थी परोसन ने कुछ सोचकर अपनी गाएं को घर के बीतर बान दिया रविबार को गोबर ने मिलने से बुरिया अपना आंगन नहीं लीप सकी आंगन ना लीप पाने के काण उस बुरिया ने सूर्य भगवान को भोग नहीं लगाया और उस दिन स्वम भी बोज नहीं किया सूरिया स्थोने पर बुरिया भू की प्यासे ही सो गई प्रात्यकाल सूरियदे से पहले उस बुडिया की आँख फुली तो वह अपने घर के आंगन में सुन्दर गाई और बच्चडे को देखकर हैरान हो गई गाई को आंगन में बांध कर उसने जल्दे से उसे चारा लाकर खिलाया प्रोसन ने उस बुडिया के आंगन में बंदी सुन्दर गाई और बच्चडे को देखा तो वह उससे और जलने लगी तबी गाई ने सोने का गोबर किया गोबर को देखते ही प्रोसन की आँखे फट गई प्रोसन ने उस बुडिया को आजपास में पाकर तुरंट उस गोबर को उठाया और अपने घर ले गई और अपने गाएं का गोबर वहां रखाई सोने के गोबर से प्रोसन कुछे दिनों में धन्मान हो गई गाएं प्रति दिन सुर्यदे से पहले सोने का गोबर किया करती थी और बुडिया के उठने से पहले पडोशन उस गोबर को उठा कर ले जाती थी बहुत दिनों तक बुडिया को सोने के गोबर के बारे में कुछ पता ही नहीं चला बुडिया पहले की ये तरह हर रविवार को भगवान सूर्य देव का वर्थ करती रही और कथा सुनती रही लेकिन सूर्य भगवान को जब परोसन की चालाकी का पता चला तो उन्होंने तेज आंधी चलाई आंधी का प्रकोब देकर बुडिया ने गाएं को घर के भीतर बांग दिया सुबह उठकर बुडिया ने सोने का गोबर देखा उसे बहुत आश्च्रे हुआ उस दिन के बाद बुडिया गाएं को घर के भीतर ही वान में लगी सोने के गोबर से बुडिया कुछे दिन में बहुत धनी हो गई उस बुडिया के धनी होने से पुरोसन बुरी तरह जल भुनकर राख हो गई और उसने अपने पती को समझा बुजा कर उसे नगर के राजा के पास भेज दिया सुन्दर गाए को देखकर राजा बहुत खुश हुआ सुबह जब राजा ने सोने का गोबर देखा तो उसके आश्रे का ठिकाना ना रहा उधर सूर्य भगवान को भूकी प्यासी बुरिया को इस तरह प्राधना करते देख उस पर बहुत करूना आई उसी राज सूर्य भगवान ने राजा को सौपन में कहा राजन बुरिया की गाएं वर बच्रा तुरंत रोटा दो नहीं तो तुम विपत्तियों का पहार तूट पड़ेगा तुम्हारा महल नस्ट हो जाएगा सूर्य भगवान के सौपन में बुरी तरह भैबीत राजा प्रात्य उठते ही गाएं और बच्रा बुरिया को लुटा देता है राजा ने बहुत सारा धन देकर बुरिया से अपनी गलती के लिए शमा मांगी राजा ने पडोसन और उसके पदी को उनकी इस दुस्टता के दंड दिया फिर राजा ने पूरे राजे में घुशना कराई कि सभी स्थ्री पुरुष रविवार का वर्थ किया करें रविवार का वर्थ करने से सभी लोगों के घर धन धाने से भर गए रास्ते में चारों और खुशहाली चा गई इस्त्री प्रुष सुखी जीवन्यापन करने लगे तथा सभी लोगों के शारिरी कस्ट नस्ट हो गई इस वर्थ को करने से मनुश्य को मौक्ष प्राप्त होता है इस वर्द को करने से अगर सिस्त्रियं को बच्चा नहीं है तो उनका बांच्वन दूर होता है सभी के पाप नस्ट हो जाते हैं और मनुश्य को धन, यश, मान, सम्मान और आरोग के प्राप्त होता है